नमस्कार, quick India channel में आपका स्वागत है। Aaj ke is video me ham aapko batane vale hain ki Play Store se account ko logout kaise karte hain, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Play Store से अकाउंट को लॉग आउट करने के लिए, साइन आउट करने के लिए आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में Play Store को ओपन करना है। ओपन करने के बाद ऊपर में आपको एक प्रोफाइल आइकॉन का ऑप्शन मिलेगा, प्रोफाइल फ़ोटो का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद इसमें आपको कहीं पर भी लॉग आउट करने के लिए, साइन आउट करने के लिए आपको ऑप्शन नहीं दिखेगा। तो उसके लिए आपको कोई दूसरा तरीका से लॉग आउट करना है, साइन आउट करना है, तो इसके लिए आपको Play Store से कट करना है। कट करने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपके फ़ोन में एक यूजर्स एंड अकाउंट्स का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको एक गूगल का ऑप्शन दिखेगा और यहाँ पर हो सकता है कि आपका ईमेल आईडी दिखे। अगर यहाँ पर आपको आपका ईमेल आईडी न भी दिख रहा है, यहाँ पर आपको गूगल दिख रहा है, तो आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर में आपको एक थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक रिमूव अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको रिमूव अकाउंट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर से आपको रिमूव अकाउंट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ से आपके Play Store से अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा। तो अब आपको क्या करना है कि यहाँ से सारे चीज़ को रिसेंट से हटा देना है। हटाने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में Play Store को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि Play Store से यहाँ पर अकाउंट लॉग आउट हो गया है, साइन आउट हो गया है। तो इस तरह से आप Play Store से अकाउंट को लॉग आउट कर सकते हैं, साइन आउट कर सकते हैं। धन्यवाद।